नमस्कार, मैं अशोक कुमार। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेल कर्मचारियों को मिलने वाली छुट्टियों के बारे में, जो उनको leave मिलती हैं एक साल में, उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उन छुट्टियों की, उन leave की जो कि सभी कर्मचारियों के एक साल के अंदर मिलती हैं। जो पहली leave मिलती है वो है L A P, leave on average pay. दोस्तों, ये जो छुट्टियां होती हैं ये तीस छुट्टियां मिलती हैं एक साल में, और ये जनवरी में पंद्रह छुट्टी मिलती हैं, उसके बाद फिर जुलाई में पंद्रह छुट्टी मिलती हैं। ये छुट्टियां ऐसी छुट्टियां होती हैं जिनको अगर आप एक साल के अंदर यूज़ नहीं कर पाते हैं तो इन्हें आप अगले साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, मतलब कि ये छुट्टियां आपके आगे जुड़ जाएंगी, इनको आप आगे भी यूज कर सकते हैं। दूसरी छुट्टी होती है अर्धवेतन अवकाश, अर्थात leave on half average pay, जिन्हें हम सिक leave भी कहते हैं, जो कि एक साल में बीस मिलती हैं। ये दस जनवरी में मिलती हैं, फिर दस जुलाई में मिलती हैं। दोस्तों, ये ऐसी leave होती हैं, अगर इन्हें आप यूज़ नहीं कर पाते हैं तो भी ये आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाती हैं, अर्थात इन्हें अगले साल में यूज कर सकते हैं। तीसरे प्रकार की छुट्टी होती है एक आकस्मिक अवकाश, अर्थात कैजुअल leave, जिन्हें सीएल कहा जाता है। ये एक साल में दस मिलते हैं। इन्हें आप अगर एक साल के अंदर यूज़ नहीं कर पाते हैं तो ये आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होती हैं, अर्थात इन्हें आपको एक साल के अंदर ही यूज करना होता है। दोस्तों, ये तीन leave ऐसी होती हैं जो हर कर्मचारी को मिलती हैं, सामान्य अवस्था में सभी को मिलती हैं।